मॉर्निंग बच्चों, आज वर्कशीट नंबर फिफ्टीन में क्लास एट के लिए हम वर्ग और वर्गमूल को आगे बढ़ाएँगे। एक रोचक कहानी सुनते हैं हम। प्रिया और रिया दो जुड़वा बहनें आपस में विद्यालय खुलने के बारे में चर्चा कर रही थी कि जब स्कूल खुलेंगे तब हम सभी छः फीट की दूरी बनाकर प्रार्थना स्थल पर प्रार्थना करेंगे। तभी रिया ने कहा, हमारे विद्यालय में एक हज़ार सत्ताईस बच्चे हैं और हम सभी एक वर्ग बनाकर खड़े हो जाएँगे। अर्थात एक पंक्ति में जितने बच्चे होंगे कुल उतनी ही पंक्तियाँ बनाएँगे। कितना सुंदर लगेगा हमारे विद्यालय का प्रांगण कुछ इस तरह। जैसे उन्होंने इस पंक्तियों की तरह सोचा कि जितनी पंक्तियाँ हम बनाएँगे एक दो तीन चार, उतनी ही यहाँ एक दो तीन चार, इस प्रकार हम वर्गाकार आकृति में खड़े हो जाएँगे और ये बहुत ही सुंदर लगेगा। प्रिया ने कहा, एक हज़ार सत्ताईस बच्चों से वर्गाकार आकृति नहीं बन सकती। रिया को प्रिया पर गुस्सा आया और उसने पूछा, तुम यह कैसे कह सकती हो? क्या तुम्हें एक हज़ार सत्ताईस का वर्गमूल निकालना आता है? प्रिया ने कहा, मुझे किसी भी संख्या का वर्ग निकालना तो आता है, परंतु किसी भी संख्या का वर्ग मूल निकालना अभी मैडम ने नहीं सिखाया। फिर भी मैं इकाई अंक देखकर पता कर सकती हूँ कि एक हज़ार सत्ताईस बच्चे वर्गाकार आकृति नहीं बना सकते। आप देखिए बच्चों, वो इस प्रकार किस तरीके से कह रही है, जैसे ये संख्याएँ हमारे पास एक से दस तक लिखी हैं, इन सब का वर्ग हमने निकाला तो एक का वर्ग एक, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह, ये हमने पिछली वर्कशीट में किया था। इन सब के इकाई अंक को देखिए, जो भी वर्ग हुए हैं इन सब के इकाई अंक जो यहाँ पीले रंग से लिखे हैं, यहाँ पर लाल रंग से इन्हें पुनः लिखा गया। इसी प्रकार 21 से लेकर 30 तक के भी हमने वर्ग करे हैं और इनके इकाई अंकों को दिखाया है। आप ये देख सकते हो सबके पीछे एक चार नौ छः पाँच यही संख्याएं आ रही हैं। एक चार नौ छः पाँच, एक चार नौ छः पाँच। जब हम छः के वर्ग पे आते हैं छत्तीस, इसके पीछे भी छः आया, नौ आया, चार आया, एक आया, शून्य आया, यानी एक चार नौ छः पाँच और शून्य सभी के वर्गों के अंत में यही आ रहा है, एक चार नौ छः पाँच शून्य या छः, एक चार नौ छः पाँच, यही संख्याएं आ रही हैं। किसी के भी अंत में दो तीन आठ सात नहीं आ रहा। आप यहाँ देख सकते हैं ग्यारह से लेके बीस तक के वर्ग करे हैं, ये लिखे गए हैं। इन सब के पीछे भी एक चार नौ छः पाँच, एक चार नौ, एक चार नौ छः पाँच शून्य, इकतीस से चालीस तक के लिखे, सबके पीछे यही संख्याएं आ रही हैं। प्रिया, क्या तुमने ध्यान से देखा? रिया, क्या कुछ संख्याएं ऐसी हैं जो इकाई के स्थान पर बार-बार आ रही हैं और एक पैटर्न बना रही हैं, और कुछ संख्याएं ऐसी हैं जो किसी भी संख्या का वर्ग करने पर कभी भी इकाई के स्थान पर नहीं आती। वो कौन सी संख्याएं हैं जो कभी भी वर्ग स्थान पर नहीं आ रही? वो संख्याएं हैं दो, कभी भी नहीं आ रही, तीन नहीं दिखाई दे रही, सात नहीं दिखाई दे रही और आठ। ये संख्या ऐसी है जो किसी भी संख्या का वर्ग करने पर आपने एक से दस तक, इक्कीस से तीस तक और आपने ग्यारह से बीस और इकतीस से चालीस, यानी एक प्रकार से आपने एक से चालीस तक के सभी वर्ग देख लिए। कोई भी संख्या ऐसी नहीं है जिसका वर्ग करने पर अंत में दो, तीन, सात, आठ आता हो, बल्कि हर संख्या के पीछे एक चार आता है, या तो एक आता है या चार आता है या छः आता है या नौ आता है या पाँच आता है या एक शून्य आता है, यही संख्याएँ आती हैं। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं, जो दो बहनों के बीच में बात हो रही थी कि एक हज़ार सत्ताईस, क्योंकि इसके अंत में सात आ रहा है, किसी भी संख्या के अंत में सात नहीं है तो ये पूर्ण वर्ग नहीं हो सकती। तो प्रार्थना स्थल पर हम उस प्रकार से नहीं खड़े हो सकते। एक चार नौ छः पाँच छः नौ चार एक शून्य, एक चार नौ छः पाँच छः नौ चार एक शून्य, इन संख्याओं की पुनरावृत्ति होती रहेगी और ये पैटर्न कभी नहीं बदलेगा। इस पैटर्न में सिर्फ zero one four five six nine कुल छः ही अंक हैं। बाकी बचे अंक दो तीन सात आठ कभी भी किसी पूर्ण संख्या के वर्ग का इकाई का स्थान नहीं ले सकते। तो बच्चों आपको इससे पहचान हो जाएगी कि वो संख्या जिसके अंत में टू आता हो, थ्री आता हो, सेवन आता हो या एट आता हो, वो कभी भी किसी का पूर्ण वर्ग नहीं होगा। हाँ, ये संख्याएं जो इनसे अंत में जिनकी ये आता है एक चार नौ छः पाँच या शून्य, ये फिर भी किसी का वर्ग हो सकती हैं, लेकिन दो तीन सात आठ कभी भी किसी का पूर्ण वर्ग नहीं हो सकती। तो अब आपके पास कुछ प्रश्न हैं। निम्नलिखित संख्याओं के वर्गों का इकाई का स्थान बताइए। ये जो संख्याएं दी हैं इनके वर्ग करने हैं और उनका इकाई अंक का स्थान बताना है। तो आपको संख्या के वर्गों का इकाई अंक बताना है, आपको पूरा नहीं बताना, सिर्फ इकाई अंक बताना है। ये हम देखते हैं, जैसे ही हमने संख्याएं लिख दी, ये अंक दी हैं, इनका इकाई अंक ले लिया हमने, पीछे वाला अंक इनका इकाई अंक है, ये इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार इस तरह से होता है। तो सबके पीछे वाला इकाई अंक है, ये हमने लिख लिया। इन सब का वर्ग हमने किया। आठ का वर्ग होता है चौंसठ, छः का वर्ग छत्तीस, छः का वर्ग छत्तीस, नौ का वर्ग इक्यासी और आठ का वर्ग चौंसठ। जब हम इसके इकाई अंक का वर्ग कर रहे हैं और इसके इकाई अंक को देखें, इकाई अंक के वर्ग के इकाई अंक को देखें तो उसके अंत में क्या आता है, चार छः छः एक चार। आपका प्रश्न यही था, अंक का वर्ग करके उसका इकाई अंक बताएं। ये अंक हुआ, ये उसका वर्ग हो गया, उसका इकाई अंक हो गया, तो ये आपका सारा उत्तर है, ये पूरा आपका आंसर है, ये जो निकाला गया। तो इसमें आपने देखा इस प्रश्न के अंदर आपने पूरी संख्या का वर्ग नहीं किया है, सिर्फ उसके पीछे वाले इकाई अंक का वर्ग किया है। तो जो हम मेंटली कर सकते हैं। हमें पूरे संख्या का वर्ग निकालने में कॉपी पेंसिल की आवश्यकता होती है, लेकिन यह इसको हम मेंटली कर सकते हैं। सेकेंड देखिए, निम्नलिखित में से कौन कौन सी संख्याएँ कभी भी पूर्ण वर्ग नहीं हो सकती। अभी जैसे रिया आपस में बात कर रहे थे, यहाँ पर हमें कुछ संख्याएँ दी हैं, हमें बताना है कौन सी पूर्ण वर्ग नहीं हो सकती। तो जिसके अंत में हमने पढ़ा था, जिसके अंत में दो, तीन, सात या आठ आ रहा है, वो कभी भी पूर्ण वर्ग नहीं होती। तो आप देखिए इसके अंत में नौ है तो ये पूर्ण वर्ग हो सकती है, इसके अंत में आठ है, ये पूर्ण वर्ग नहीं होगी, एक ये नहीं होगी, इसके अंत में सात है, ये भी नहीं हो सकती, जिसके अंत में चार है वो हो सकती है, जिसके अंत में तीन है वो भी नहीं होगी। तो ये तीन संख्याएं पूर्ण वर्ग नहीं हो सकती क्योंकि इनके अंत में दो, तीन, सात, आठ आता है। निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएं के वर्ग करने पर या घन करने पर संख्याओं के इकाई स्थान पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये जो अंक दिए हैं इनका हम वर्ग करें, वर्ग करें यानी उसी संख्या को दो बार गुना करें, और घन करें यानी उसी संख्या को हम तीन बार गुना करें, तो इनके इकाई स्थान पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप जैसे इसके अंत में देखिए आठ है, आठ का जब हम वर्ग करते हैं तो चौंसठ आता है, आठ का जब हम घनमूल करेंगे यानी आठ को तीन बार गुना करेंगे तो पाँच सौ बारह, तो इकाई अंक में फ़र्क आ गया ना, यहाँ पे इकाई अंक चार था, ये इकाई अंक दो हो गया। ठीक है, अब हम दूसरा अंक देखते हैं पाँच। पाँच में अगर हम इसका वर्ग करते हैं यानी पाँच गुना पाँच करते हैं तो पच्चीस आता है। पाँच का वर्ग, वर्ग का मतलब होता है उसी अंक को दो बार करना, तो पच्चीस आ गया। और पाँच का जब हम घन करेंगे यानी पाँच को तीन बार गुना करना, तो आप देखेंगे एक सौ पच्चीस आएगा, पच्चीस गुना पाँच। तो इसके इकाई अंक में कोई फ़र्क नहीं पड़ा। हमने घन करा तब भी पीछे पाँच है, घन करा तब भी पीछे पाँच है, हमने वर्ग करा तब भी पीछे पाँच है। तो इसमें हम ये बोल सकते हैं ये अंक ऐसा है जिसके वर्ग या घन करने पर इकाई अंक में कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। हमें सिर्फ इकाई अंक को देखना है, प्रश्न हमारा इकाई अंक के लिए। आगे इस संख्या को देखिए, अगर हम एक का वर्ग करते हैं तो भी एक आता है, इसका घन करते हैं तो भी एक आता है, एक का वर्ग भी एक है, एक का घन भी एक है, यानी इसमें भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसको देखिए सात, सात का हम वर्ग करते हैं तो आता है उनचास, और सात का जब हम घन करते हैं तो आप उनचास को आप इसको सात से कर दीजिए, पीछे तीन अंक आ रहा है, थ्री फोर्टी थ्री आता है। तो आप देख रहे हो यहाँ इकाई अंक में फ़र्क आ गया। घन करने पर पीछे नौ है, वर्ग करने पर पीछे नौ है और घन करने पर पीछे तीन है, तो फ़र्क आ गया, ये हमारा उत्तर नहीं हो सकता। अगला अंक देखते हैं, यहाँ पे पीछे है छः, अगर हम छः का वर्ग करते हैं तो छः गुना छः छत्तीस आता है, छः का वर्ग आता है छत्तीस। इसी प्रकार छः का जब हम घन करेंगे तो छत्तीस को छः से गुना करिए आप दो सौ सोलह, पीछे छः ही आएगा।
तो हर तरीके से इकाई अंक में छः ही आ रहा है। तो हमारी ये संख्याएँ ऐसी हुई जिनका चाहे हम वर्ग करें, जिसके अंत में पाँच है, एक है या छः है, चाहे हम इनका वर्ग करें, चाहे हम इनका घन करें, इनके इकाई स्थान पर कोई फ़र्क नहीं कर पड़ेगा। तो ये आपका उत्तर दो है। वे संख्याएँ जो कभी पूर्ण वर्ग नहीं हो सकती, ये तीन संख्याएँ हैं, क्योंकि इन संख्याओं के अंत में दो, तीन, सात, आठ आ रहा है, वह कभी पूर्ण संख्या का वर्ग नहीं हो सकती। इन संख्याओं का वर्ग या घन करने पर इकाई अंक पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो ये अंक है। ठीक है, सो आपको आज हमने वर्कशीट में देखा एक से चालीस तक के हमें वर्ग दिए गए हैं। यदि आप इन सभी संख्याओं को याद कर सकें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। कम से कम बीस तक आपको ज़रूर वर्ग याद होने चाहिए। और ये जो छोटी-छोटी ट्रिक्स सीखी कि कौन सी पूर्ण वर्ग हो सकती है, कौन सी पूर्ण वर्ग नहीं हो सकती, ये आपको आम ज़िंदगी में बहुत मदद करेगी। जैसे अभी रिया और प्रिया का ही क्वेश्चन था, ये आपसे फिर पूछा गया है कि ये बताइए दो हज़-, एक हज़ार सत्ताईस में इकाई अंक सात है और क्या एक हज़ार सत्ताईस किसी भी संख्या का पूर्ण वर्ग हो सकता है? नहीं हो सकता, कि उसके अंत में सात आ रहा है। और जिसके अंत में सात आता है, दो तीन सात आठ आता है, वो किसी भी संख्या का पूर्ण वर्ग नहीं होते। आपके लिए कोविड संदेश है कि नियमित रूप से आप अपने हाथों को साबुन और पानी से धोएं कोविड से बचने के लिए। ठीक है बच्चों, आज की वर्कशीट हम यहीं फिनिश करते हैं। नेक्स्ट वर्कशीट में हम आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।